Hello guys, welcome to my channel gadgets of ayurveda and health tips में। आज हमारा टॉपिक है इम्यूनिटी को बूस्ट करने वाले Kathal Ke Fayde के बारे में। चलिए जानते हैं कटहल को खाने से क्या क्या फ़ायदे मिलेगा। तो वीडियो को एंड तक देखिएगा पूरा जानने के लिए। पके हुए कटहल में पाया जाने वाला पोटेशियम हार्ट से जुड़ी बीमारियों को दूर रखने में मददगार होता है और साथ ही ये लीवर को भी तंदुरुस्त रखता है। जैकफ्रूट एक ऐसा खाद्य पदार्थ है जिसकी गिनती फल और सब्जी दोनों में होती है। इस बार गर्मी के मौसम में इसे खाने का बड़ा फ़ायदा ये है कि ये आपके शरीर को कोरोना वायरस से बचाने में सहायक हो सकता है, क्योंकि इसको खाने से इम्यूनिटी बहुत तेज़ी से बढ़ती है। कटहल का उपयोग फल के रूप में भी किया जाता है और सब्जी के रूप में भी। इसमें ऐसी कई खूबियाँ होती है जो इसे गर्मी के मौसम का गुणकारी फल माना जाता है। ख़ास तौर पर अगर आप कोरोना वायरस के समय के बात करें तो कटहल का सेवन बहुत अधिक लाभकारी है। पके कटहल किन खूबियों से भरपूर होता है, आइए जानते हैं। पके हुए कटहल में प्रोटीन की मात्रा बहुत अधिक होती है। इसके अलावा इसमें vitamin A, C, thiamine, potassium, calcium, riboflavin, iron, niacin और जिंक भरपूर मात्रा में पाया जाता है। इतना ही नहीं, पके हुए कटहल में फाइबर के गुण भी पाए जाते हैं जो पाचन को बेहतर करने में मदद करते हैं। कटहल को पकाकर खाने से गजब के लाभ मिलते हैं। विटामिन ए हमारी आँखों के लिए और vitamin B six brain health के लिए और विटामिन सी इम्यून सेल्स को बूस्ट करने में बहुत उपयोगी होते हैं। मिनरल्स का खजाना है कटहल। कटहल चाहे तो आप सब्जी के रूप में खाएं या फिर इसे पकाकर फल के रूप में इसका सेवन करें। इससे आपको calcium, iron, potassium, magnesium, folic acid, thiamine और नायासिन जैसे मिनरल्स तत्व पाए जाते हैं। तो सोचिए ज़रा कितना कुछ समेटे हुए हैं कटहल अपने मोटे और सख्त छिलके के नीचे। ये सभी तत्व हमारे रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाने का काम करते हैं। वैसे भी कोरोना काल में हर किसी को मजबूत इम्यूनिटी की ज़रूरत होते हैं। कब्ज़ दूर करने में फ़ायदेमंद कटहल। कटहल में फाइबर की मात्रा बहुत अधिक उपलब्ध होते हैं। यही कारण कि जिन लोगों को कब्ज़ की समस्या रहती है या जिनका पाचन ठीक तरीके से नहीं हो पाता है, उन्हें कटहल की सब्जी का सेवन करना चाहिए। कटहल की सब्जी पाचन को बेहतर बनाकर गैस की समस्या, सख्त मोशन की समस्या और मोशन के दौरान प्रेशर लगने जैसी सभी समस्याओं में लाभकारी है। संक्रमण से बचाने में लाभकारी।
कटहल का फल और सब्जी दोनों ही हमारे फ्लू, वायरल और फीवर से बचाने का काम करते हैं, क्योंकि इसमें मौजूद विटामिन सी एक एंटीऑक्सीडेंट की तरह काम करता है, जो वायरल, वायरस और बैक्टीरिया को मारने वाली श्वेत रक्त कोशिकाएं बनाने में सहायता करता है। ये आपके शरीर को मजबूत बनाने का काम करेगा। स्किन के लिए फ़ायदेमंद है कटहल। विटामिन सी हमारे शरीर में कोलेजन के उत्पादन में सहायता करता है। ये कोलेजन हमारी स्किन को यंग बनाए रखने के लिए ज़रूरी होता है। साथ ही विटामिन ए हमारी आँखों की आर्टरी को संकुचन से रोकता है। इससे हमारी आँखों की रोशनी बुढ़ापे में भी सही बनी रहती है। पाचन क्रिया को ठीक रखता है कटहल। अगर आप डाइजेशन की समस्या से परेशान रहते हैं तो पके हुए कटहल का सेवन कर सकते हैं। ये अल्सर और पाचन संबंधी समस्या को दूर करने में सहायता करती है। कटहल वजन कम करने में भी सहायक होता है, क्योंकि कटहल रेस्वेराट्रॉल नामक एंटीऑक्सीडेंट का अच्छा स्रोत है। पके कटहल में मौजूद एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण मोटापे को रोकने में मदद करता है। अगर आप मोटापे से परेशान हो तो कटहल का सेवन कर सकते हैं। इसमें भरपूर मात्रा में फाइबर है जो पाचन तंत्र को मजबूत बनाता है, साथ ही पेट को साफ करने का भी काम करता है। हार्ट को ठीक रखता है कटहल। पका हुआ कटहल खाने से दिल की सेहत सही रहती है, क्योंकि इसमें मौजूद पोटेशियम ब्लड प्रेशर को कंट्रोल में रखता है। इसमें हार्ट संबंधी बीमारियों का खतरा कम होता है। यही वजह है कि डॉक्टर भी इसे खाने की सलाह देता है। इम्यूनिटी बढ़ाता है कटहल। कोरोना काल में शरीर की इम्यूनिटी को मजबूत बनाने पर जोर दिया जा रहा है। इसके सेवन से शरीर का इम्यून सिस्टम स्ट्रांग होता है। ये इम्यूनिटी बूस्टर की तरह भी काम करता है। गाइस, कटहल को भेज मीट भी कहा जाता है, क्योंकि ये हमारे शरीर को वो गुण देता ही है जो किसी फल और सब्जी से हमें प्राप्त होते हैं। साथ ही कटहल उन गुणों से भी भरपूर होता है जो हमें आमतौर पर डेयरी प्रोडक्ट्स या मीट से मिलती है। एनर्जी को बढ़ाता है कटहल। जो लोग जल्दी थक जाते हैं, जिन्हें सांस फूलने की समस्या है या जो लोग हर समय खुद को थका हुआ अनुभव करते हैं, वो लोग कुछ ही दिन नियमित रूप से एक समय कटहल के फल और एक समय कटहल की सब्जी का उपयोग करें तो कुछ ही दिन में उन्हें बहुत लाभ देखने को मिलेगा। तो फ्रेंड्स, आज की ये वीडियो मैं यहीं पे एंड करती हूँ। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा और हेल्पफुल लगता है तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करना। ठीक है, मिलती हूँ और एक इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ।